हलो, वेलकम फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक संस्कृत पाठी योजना, परता संस्कृत में एक लेसन प्लान देखेंगे अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अप्लोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए जैसे कि आप जानते हैं अगर आप अगर बीएड डीएलेड बीएलेड कोई एजुकेशनल प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत हेल्पफुल है और यह संस्कृत में लेसन्पलान है तो इसी टाइफ आप से हिंदी, इगलिश, SST पैटरं तो रहे हैं उसके पास जो description है जो content है वो बदल जाते है बाकि सबकुत सेम ही रहते हैं तो यह जो है यह संस्कृत में है, कि अगर आप संस्कृत में लेसन प्लान बना रहे हैं और यह संस्कृत गद्य है, Class 6, संस्कृत रोचिरा में जो एक चैप्टर है, शब्द परीचयह, उस चैप्टर पर बनाया है मैंने, तो आप इस वीडियो का पने फ्रेंस के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी बेनिफिट मिले इस वीडियो को लाइक कीजिए और कोई भी डाउट, क्वेरी या कोई और चैप्टर चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए तो चलिए देखिए सबसे पहले जो है आप जिस भी स्कूल में पढ़ा रहे हैं वहाँ पे आपके कॉलेज से या यूनिवर्सिटी में से बताया जाएगा कि आपको कितने टोटल लेसन प्लान्स बनाने हैं किस सब्जेक्ट पर कितने बनाने हैं तो सबसे पहले आप lesson plan number लिखेंगे। सबसे पहले देखिए पाठी ओजिना number वहाँ पे आप जितने भी number lesson plan present करने जा रहे हैं वो number लिखें। फिर विद्यालयस यह नाम जहाँ पे भी आप people teacher है उस school का नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। फिर उसके बाद है कक्षा अंतरम दिवसह विशयह तो यह class 6 ता है आपने 6 लिख लिया अंतरम मतलब किस period में आप पढ़ा रहे हैं वो लिखेंगे दिवसह किस दिन पर आप पढ़ा रहे हैं प्रेजंट कर रहे हैं वो दिन लिखेंगे और विशयह संस्कृत वर्ग सेक्ष़न दिया गया है जिस ब्रसट ने अप प्रेजंट कर रहे हैं अप उसी इस कढ़ मुण वह हो सकते है और वह सेंट लिखेंगे क्योंकि यहां पर लेसंट अब सर्द दिया गया है क्योंकि अभी जो कोरोना पीरियड है कि इस टाइम पे एक पूरे क्लास देते थे बच्चों को पीपल टीचर्स को या टीचर्स को क्योंकि यही होता है ऑनलाइन में आपके सेक्षन एबी सी तीनों को एक साथ पढ़ा सकते हो लेकिन अफ्लाइन में नहीं पढ़ा सकते हैं यहां पर अपर सेक्षन कर रहे हैं या फिर हर क्लास में अगर आपको दो सिक्स की क्लास आपने लिए और दो अलग अलग सेक्षन तो दोनों में आप lesson plan present करके दो अलग नंबर चेंज नहीं कर सकते तो उसके बाद है अवदी कि कितने देर का है वो पीरियड फिर दिनांग कह जिस भी डेट को आप पढ़ा रहे हैं और फिर प्रकरनम क्या है शब्द परीचे यह यह वन इसलिए है क्योंकि यह चैप्टर वन लिया है मैंने इसलिए और जो चैप्टर वन है शब्द परीचे उसको क्या अकारन पुलिंग के नाम से भी जानते हैं उस चैप्टर को तो कोई-कोई यह भी हो सकता है कि कुछ बच्चे इसको व्याकरन की तरह पढ़ए या कोई गद्य की तरह पढ़ए तो इसमें जो है चात्राध्यापिकायाह नाम या फिर चात्राध्यापिकस्य नाम मिस चात्राध्यापकस्य नाम मिस या तो अगर आप फीमेल है तो चात्राध्यापिका है और अगर मेल है तो चात्राध्यापक है तो यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे और फिर नीचे आपके ये university में जो भी आपका रोल नंबर है वो और section लिखेंगे फिर उसके बाद है भाशागत उद्देश्यानी भाशा के दिर्ष्टी से क्या-क्या उद्देश्य है इस chapter को पढ़ाने का तो उसमें जैसे देखिए तीन parts किया गया है एक नूतन पदपरिचया है अनुसमरनम और अववोध तो नूतन पदपरिचया में लगबग सारे ही words होंगे जो नूतन होंगे क्योंकि बच्चे न्यू न्यू सीख रहे हैं class 6 में तो लगबग सारे words ही new होंगे तो आप उसमें से कुछ words ले सकते हैं ज्यादा नहीं कि आपने पूरा चैप्टर ही उठा लिया कि जबकि ऐसा होगा कि लगबग सारे ही words बच्चों के लिए new ही है फिर अनुसमरनम जो उनका अनुसमरन कर सके वो सारे words और फिर अववोध वाले अववोध कौन से वाले होंगे सारे ही words अववोध होंगे तो इसलिए प्रवन कोशल पठन कोशल कथन कोशल और फिर लेखन कोशल यह सारे जो हैं इसके विकास होंगे फिर विशिष्ट उद्देश कि इस चैप्टर से प्रॉपर मतलब पर्टिकुलर इसी चैप्टर से बच्चों बच्चे क्या सीख रहे हैं तो आप वो लिखेंगे तो यहां पुल लिंक जो शब्द होते हैं उनके बारे में और डिटेल में पढ़ना यह हो गया विशिष्ट उद्देश और इस चैनल में और वी लेसन प्लान्स है तो आप वो भी देख सकते हैं उनसे भी हल्प ले सकते हैं फिर उसके बाद है सहायक उपकर नानी कि यहां पे जो है आपने इस लेसन प्लान को प्रेसेंट करते वक्त क्या-क्या किस की सहायता ली है जैसे श्याम पठ्ट हो गया म जो पॉइंटर आप यूज करेंगे क्योंकि हर बार आप बच्चे के सामने जाके मतलब वह ब्लैक बोर्ट पर अगर आप कुछ दिखा रहे हैं तो बार बार वहां पर जाके दिखाएंगे तो जो पीछे बैठे हैं या जो साइड में बैठे हैं उनको नहीं भी दिख सकता है इसलिए आप एक पॉइंटर यूज करेंगे जो दूर से आप पॉइंट करके दिखाएंगे फिर मारजनी हो गया डस्टर, सुधा खंडह, चौक या मारकर जो भी आप यूज करते हैं और फिर पार्ट संबंध चित्रम जो चैप्टर से रिलेटेड कुछ पिक्चर आप च जो है जो स्टूरेंट्स है वो कुछ शब्दों के बारे में पहले से जानते हैं या कुछ चीजे कुछ विश्यव में पहले से जानते हैं तो सबसे पहले जो है वो है अपका प्रस्तावना तो प्रस्तावना जैसे कि आप जानते हैं कि प्रस्तावना में हम क्या करते हैं कि कुछ कोशेंस या लगू कथा के थू हम उस चैप्टर तक पहुँचने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे आप तीन या पांच तीन से पांच कोशेंस ही ले सकते हैं जादा ना लीजिए क्यों कि पता चला प्रस्तावना में या आपका समय बरवाद हो गया मतलब पूरा समय आपने प्रस्तावना में ले लिया तो यहाँ पे जैसे देखिए कि भारत के जो देव भाषा है वो क्या है तो संस्क्रिट भाषा बच्पन से सुनते आ रहे हैं बच्चे चाहे उन्होंने संस्क्रिट पढ़े हो या नहीं फिर भी यह सुनते आ रहे हैं फिर संस्क्रिट भाषा में या संस्क्रिट में कितने लिंग होते हैं तीन लिंग होते हैं यह भी जेनरली सबने सुना होगा चाहे वो पुलिंग, स्ट्री लिंग, नपुनसक लिंग यह सब जानते हैं नहीं जानते हैं कुछ भी हो मतलब ये तीन लिंग होते हैं फिर तीन जो लिंग होते हैं वो कौन कौन से होते हैं पुल लिंग, स्ट्री लिंग, नपून सक लिंग, चाहे संस्कृत में न पढ़ा हो हिंदी में वो पढ़ते हैं तो वो उससे जानते हैं या फिर ये पुल लिंग जो चैप्ट जानते हैं अब यह उनको नहीं पता अकारांट पुलिंग क्योंकि जनरल यहीं होता हिंदी या कोई और लैंग्वेज में ऐसे नहीं पढ़ाया जाता है इसलिए यह हो गया समस्यात्मक प्रशन या फिर इससे पहले भी बच्चे अटक सकते हैं जरूरी नहीं है कि इसी कोश् इस चैप्टर को पढ़ेंगे इस विशे में पढ़ेंगे तो आप सब बुक खोड़ लीजिए या फिर पहले मुझे सुन लीजिए मैं क्या डिस्क्राइब कर रही हूं या कर रहा हूं फिर आप बुक खोड़कर उसमें देखेंगे फिर प्रस्तूति करनम एशह कहते कि से आप प्रस्तूत करेंगे और बच्चे सावधन होकर सुनेंगे आदर्श वाचन जहां पर आप आरो अवरो से प्रॉपर बिल्कुल कहां पर विराम लगाना है कहां पर फुल स्टॉप कहां कॉमा क्या लगाना है वो सब कुछ आप अच्छे से पढ़ेंगे और फिर संस्क्रित पढ़ रहे हैं तो उनको अभी आदत नहीं है तो बच्चे अटकेंगे तो थोड़े जादा बच्चों से कोशिश कीजिए कि हां सबसे थोड़ा थोड़ा पढ़ा ले फिर उसके बाद है अशुद्धी शंशोधना जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक कीज और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना यह जो है हमारे लिए मतलब जो चैनल क्रियेटर है उसके लिए बहुत मोटिवेशन की बात है आप जैसे की जानते हैं कि स्कूल में अगर आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं कुछ अच्छा लिगने पर स्टार देते हैं व वो मोटिवेशन का काम करता है तो अगर आप खुद चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं अपने फ्रेंस को भी बोल रहे हैं कि सब्सक्राइब कीजिए तो इससे और क्या होता है इसमें वीवर्स बढ़ेंगे और ज्यादा बच्चे देखेंगे और ज्यादा स्टूडेंस देखेंगे और ज्यादा देखेंगे तो हमें तब लगता है कि और भी वीडियो अपलोट करना चाहिए क्योंकि sleeping फ्रीडियो वह हमारे वांके लिए helpful स्ट्बाट हो रहे हैं मतले हम काम करहे हैं वह आपके लिए काफी helpful है पोकुषिश करेंगे कि और help करें इसलिए हमног सो म बस चैनल को सब्सक्राइब करना है अपने फ्रेंज के साथ शेर करना है वीडियो को लाइक करना है इसमें कितना ही टाइम लगता है तो यह हमारे लिए मोटिवेशन की बात है तो हम और भी कोशिश करेंगे और थोड़े जल्दी वीडियोस अपलोड करें या फिर और वीडि सब्सक्राइब कीजिए अपने घर वालों से सब्सक्राइब करवाईए क्योंकि यह जो चैनल है या इसके जो कंटेंट है यह सबके लिए हर्प फुल है हाँ शायद आपके क्लास में हल्प ना करें लेकिन सीखने में क्या बुराई है तो इसलिए आप अपने फैमिली वाल करेंगे तो वह कुछ गलतियां भी करेंगे तो वहां पर अशुद्धी जो भी उन्होंने किया वह संशोधन करने की कोशिश करेंगे और उसी में काठीने निवारन जिसमें कुछ शब्दा पर ऐसे लेंगे जो थोड़े हाड लगे आपको या नए लगे तो उसमें आप ब्ल जादा टाइम तक याद रहेगा कोई वर्ड है अपने मीनिंग बता दिया कुछ बच्चों को याद रहेगा कुछ भूल जाएंगे लेकिन बच्चों को अगर आप डिमांस्ट्रेशन मैथट से या किसी और मैथट से प्रत्यक्ष विधी से अगर आप बच्चों से ही मीनि निकल वाए फिर भाशानुबाद जिसमें आप पूरे चैप्टर के ट्रांसलेशन को बताएंगे कि इस वर्ड का ये मीनिंग है इस संटेंस का ये मीनिंग है या इसमें ये शब्द प्रयोग किया है इसकी जगापे ये भी प्रयोग कर सकते थे ऐसे फिर बोधात्म का प्र यहां पर देखिए सार कथम में क्या है संक्षेपी करन जिसमें कि आज हमने ये सह एशह तो इनके बारे में पढ़ा इनकी ये एक्जामपल्स होते हैं कुछ पास चीजे तो हम एशह बोलते हैं दूर हो तो सह बोलते हैं ऐसे सब कुछ आप उधारन देकर समझाएंगे यहा और फिर मौन वाचनम बच्चों से कहेंगे कि आप खुद अपने बुक्स में पढ़िये देखिए अगर कोई डाउट हो तो पूछिए तो उनको थोड़ा टाइम देंगे फिर अनुशाशन के लिए आप क्लास में ही इधर उधर थोड़ा टहलेंगे मतलब देखेंगे कि ह यहां बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं फिर है पुन्रा वृत्यात्मक प्रश्णा जिसमें आप फिर से दुबारा से कुछ पूछेंगे जैसे यहां पर देखिए चित्र दिखाकर मैंने कुछ चित्र लिये थे चार्ट पेपर में या फिर वैसे अलग-अलग पेपर में चित्र चित्र का साइज है ना उस इतना रखना कि यां लास्त बेंच में बच्चा बैठा है वह वह अच्छे से समझ पाए बड़े बिश्याहत्य पहोम आत्यों है चाहिए कि लास्ट में बैठा बच्चा देख भी ना पाई समझ भी ना पाई तो कुछ चित्र दिखा के यहां पर प्रश्ण पूछा गया बच्चों ने आंसर दिया फिर है कक्षा कारिय फिर कक्षा में करने के लिए आप उनको कुछ कारिय देंगे तो मैंने जैसे यहां प की बच्चे बस याद करें बच्चे उसलिशसे कुछ समझे कुछ सीखे कुछ इंटरटेन हो इस टाइब से ग्रिये कारियए जैसे यहां पर देख पंच्य अकारांत पुलिंग शब्द द्वारा वाक्यानी लिखता, मिन्स अकारन पुलिंग पांस शब्द लेने हैं जिसके द्वारा आप वाक्या लिखने की कोशिश करेंगे, फिर एशह सह इती पदद्वयम उपयुज्य वाक्यानी रचेता, तो इन दोनों वर्ड से, क्योंकि इन पर भी ज बात क्या आता है, क्योंकि चैप्टर में तो है ही कर्शती, गच्छती, सिव्यती, इस टाइब से, I hope friends आप लोग को ये चैप्टर या ये लेसन प्लान बिल्कुल क्लियर है, कोई भी डाउट, कुछ भी हो, कमेंट सेक्शन में पूट कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलना थैंक यू